गूगल ने हाली में अपने सालाना डेवलेपल कॉन्फरेंस गूगल आयो तुथाजन एटीन का आयोजन किया था कैलिफोर्निया में तीन दिन तक चले इस इवेंट में कम्पनी ने कई सारी बड़ी घोशनाय की हैं इन भोशनाय में सचे खास बात रही मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टेम एंड्रोइड पी को जी हाँ कम्पनी ने आधिकारिक पौर पर अपने मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टेम एंड्रोइड पी को पेश कर दिया है हम आज बात कर रहे हैं मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टेम एंड्रोइड पी के उन खास पीचर्स के बारे में जिनकी खोशना कम्पनी ने अपने एवेंट में की कम्पनी ने इस एवेंट में कई सारी जानकारी एंड्रोइड पी से जुड़े दिये हैं इस ऑपरेटिंग सिस्टेम के नए वर्जन में गूगल ने AI, Core, Strength और Machine Learning पर ज़्यादा जोर दिया है हम बात कर रहे हैं Android P के उन खास फीचर्स के बारे में जो आपके फोन को फूरी तरह से बदल देगा Adaptive Battery Feature इस फीचर की मदद से स्मार्ट फोन की बैटरी ज्यादा बहतर होगी कम्पनी Android P Machine Learning और Artificial Intelligence की मदद से ये फोन की बैटरी लाइफ को सुधारेगा वही ये यूजर्स द्वारा सबसे ज्यादा इस्तिमाल किये जाने वाले एप और सर्विस को प्रमुकता देगा Adaptive Brightness Android P का Adaptive Brightness पीचर मशीन लर्निंग को इस्तिमाल कर आपके स्मार्ट फोन के बैटनेस को आटो एडिस्ट करता है AI की मदद से ये समझेगा कि यूजर्स अलग-अलग सेटिंग में इस तरह के Brightness रखना पसंद करते हैं App Action Android P में App Action फीचर को शामिल किया गया है ये फीचर प्रेडिक्ट करने में सक्षम होगा कि आपको क्या करने की ज़रुद है उधारन के तौर पर अगर ये आपके रोज के इस्तमाल से ये सीख ले कि आप रोज इस दोस्ते बात करते हैं तो ये आपको पॉपप के जरिये सुझाओ देगा कि आप उस दोस्त को कॉल कर ले Smart Auto Rotate Company ने Smart Auto Rotate फीचर में काफी बदलाव किये हैं नया Smart Auto Rotate आइकॉन अब आपको नेविगेशन आइकॉन के पास ही एक पॉपप में नजर आएगा जिससे ये आपके फोन को आटो रोटेट होने से रोकेगा जिहां अगर आप जब तक नहीं चाहोगे कि आपके फोन की स्क्रीन रोटेट हो तब तक ये आपके स्क्रीन को स्टेबल रखेगा यानि की फोटो आटो रोटेशन को रोकेगा Do Not Disturb Mode Android P में मौजूद ये फीचर फोन में Do Not Disturb पीचर को अक्टिवेट करता है इस फीचर की मदद से यूजर का फोन ऐसे मोड में चला जाता है जहां किसी भी आप से भेजी जाने वाली नोटिफिकेशन फोन के डिस्प्ले पर नजर नहीं आती अप के लिए सेट कर सकेंगे टाइमिंग Android P में बड़े काम के फीचर शामिल किये गये हैं इसमें यूजर ये भी देख सकेंगे कि वह स्मार्टफोन पर कितना समय बिताते हैं साथ ही यूजर इस बात की भी जानकारी ले सकेंगे कि वह किस आप को कितना इस्तिमाल करते हैं एक जगत से जुड़ी तमाम खबरों को जानने के लिए जुड़े रहे लोकमतnews.in के साथ